इस देश में पिछले सात आठ साल से एक मूवमेंट चल रहा है कि free Hindu temples from government control. आप जब भी ये क्वेश्चन पूछते हैं कि अगर हम टेम्पल्स को फ्री करेंगे गवर्नमेंट कंट्रोल से तो उसका एडमिनिस्ट्रेशन कैसा होगा, उसका मैनेजमेंट कैसा होगा, वो कैसे चलेगा, क्योंकि आप dharmasthala manjunatha swamy temple से जुड़े हैं तेईस साल से। dharmasthala का एक बहुत बड़ा मॉडल है हमारे सामने, टेम्पल मैनेजमेंट, टेम्पल कंट्रोल का, और टेम्पल कैसे फाइनेंशियली और सोशली चेंज ला सकता है हमारे खासकर रूरल इकोनॉमी में। पहले तो टेम्पल का थोड़ा स्ट्रक्चर बताइए, उसके बाद हम बात करेंगे कि मॉडल क्या है ये।
ये जैन मैनेज टेम्पल है, लेकिन जो गॉड है उधर, मतलब वो हिंदू म-, शिव पंथ से, मतलब, अ, शैव पंथ से लगा हुआ मंजुनाथ मंदिर है। मंजुनाथ का, अ, ये शिव जी का, अ, अ, दूसरा रूप है, तो ये शिव जी का मंदिर है। लेकिन वहाँ पर जो पुजारी जो है वो वैष्णव लोग हैं, जो माधवा सेक्ट के बिलोंग करते हैं। अ, आपने ये एक फिल्म आया हुआ रिसेंटली आया था, अ, कांतारा, जिसमें आप दैवाराधना के बारे में सुना होगा, मतलब जो डेड है उनको हम प्रे करते, भूत का प्रे करते हैं।
हम्म।
तो वो कल्चर जो है वेस्ट कोस्ट में है। तो ये टेम्पल में भी दैवाराधना है। तो सात सौ साल, साल पहले उधर दैवाराधना करते थे उस समय के लीडर, लेकिन उसके बाद ये टेम्पल बन गया। तो अभी वो दैवाराधना भी है, मंजुनाथा का स्वामी का आराधना भी है। तो ये सब मिल करके एक नया इंस्टीट्यूशन बन गया, द इंस्टीट्यूशन ऑफ dharmasthala, जहाँ पर हेगड़े जो मतलब जो लीडर है वो टे-, देखभाल करते हैं, उसको हम हेगड़े कहते हैं। लेकिन हेगड़े एक फैमिली नेम नहीं है, हेगड़े एक, अ, अ, सीट है, जैसे कि प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, उसी तरफ हेगड़े एक सीट है। तो उस हेगड़े ने, अ, देखभाल करना है कि टेम्पल को मंजुनाथ स्वामी। तो in this work he is assisted by the daivas, Dharma Daivatas and Annappa Swami. So all these four people, including the living Hegde, have become the institution of Dharmasthala. So you cannot define तो ये प्रॉपर्टी किसका है, क्या ये हेगड़े जी का है, क्या ये मंजुनाथ स्वामी का है, क्या धर्मदेवता का है, ऐसा कुछ नहीं है। तो इंस्टी-, it is put together called as institution of Dharmasthala. Income tax department में भी ये इनकम टैक्स ऐसा फेल करते हैं कि इंस्टीट्यूशन ऑफ dharmasthala का इनकम टैक्स वो फेल करते हैं।
टेम्पल private temple है।
private temple है, बिल्कुल private temple है, very well known temple, and it has got some uniqueness. From the days bygone, four kinds of charities were practiced and still continue to be practiced. Annadan, you know, खाना खिलाना, तो जो करीब बहुत सालों से उधर जो लोग आते हैं सुबह और शाम को दो बार लंगर होता है इधर। जितने भी लोग आए, करीब आजकल तो दस पंद्रह हज़ार आ जाते हैं हर दिन, हर रोज हर दिन आ जाते हैं।
हर रोज।
और फेस्टिवल के टाइम में एक लाख डेढ़ लाख तक की आ जाते हैं। उन सबको खिलाया जाता है। वो खिलाने के लिए बहुत बड़ा ब्यूटीफुल अन्नपूर्णा महामंदिर बनाया गया है, जहाँ पर एक टाइम में आप पाँच छः हज़ार लोग बैठ सकते हैं। और सब मैकेनाइज्ड किचन वगैरह वो देखने के भी बहुत अच्छा है। I think it appeared in one of the international channels also, the mega kitchens of India.
Hmm.
In that it was covered, and it, of course after that was broadcasted, further improvements have been made. It's completely mechanized. Without touching hand you can uh, cook almost daily meals. तो बहुत लोगों को उधर खिलाया जाता है, अन्नदान होता है। उसके साथ विद्यादान और औषधदान। औषधदान during those days, hundreds of years back, people used to come for Ayurvedic, some seeking medicine being given by the temple.
Hmm.
And now, of course, it's been more institutionalized. A lot of hospitals across the state of Karnataka तो बनाया गया है। तो उसके आयुर्वेद में भी, नेचुरोपैथी में भी, एजुकेशन में भी उन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया है। खास करके हॉस्पिटल के मतलब मतलब एक मैं एलोपैथिक हॉस्पिटल है, तीन आयुर्वेदिक हॉस्पिटल है, एक हासन में, एक बेंगलोर में, एक उडुपी में। एक देश का पहला नेचुरोपैथी हॉस्पिटल dharmasthala में बना, तो उन्होंने वो किया है करीब अभी चालीस पाँच साल पहले नेचुरोपैथी हॉस्पिटल।
हम्म।
तो एजुकेशन, हेल्थ उन्होंने काम किया। लेकिन चौथा दान है कि अभयदान। अभयदान क्या होता है कि फीलिंग ऑफ एश्योरेंस, आपको डरने की जरूरत नहीं है। आप मंदिर आ गए हो, मंजुनाथ का सन्निधि में आ गए हो, तो आपको जो हो जाएगा आपका काम, ये एश्योरेंस होना जरूरी है। लेकिन एश्योरेंस के साथ गरीब लोगों को कुछ और मदद भी चाहिए, क्योंकि मान लीजिए बच्चे को स्कूल भेजना है सीज़न में, फिर स्कूल भेजने के लिए पैसा नहीं है, वो इधर आ जाते हैं पूछने के लिए। अब की बात नहीं है, मैं पचास साल पहले, क्योंकि बहुत ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है, पचास साल पहले लोग जून में खड़े हो जाते dharmasthala में, सर मुझे पैसा चाहिए बच्चों को किताब खरीदने के लिए, शादी करवाने के लिए, या फिर कुछ खेती करने के लिए, या कुछ एक्सीडेंट हो गया, मतलब ट्रेजिडी हो गया कि इमरजेंसी हो, पैसों की पूछ करके आते थे। तो ये अभयदान में आ जाता है। तो Hegde ji by his nature he was suppose to give charity.
तो अभयदान में एक तो स्पिरिचुअल आ गया और एक मटेरियल एंगल भी आ गया।
हाँ हाँ जी, हाँ बिल्कुल। तो ये जो अभी जो हेगड़े जी हैं, उनका नाम है डॉक्टर वीरेंद्र हेगड़े जी। तो उन्होंने 1968 में चार्ज लिया। चार्ज लेने के बाद क्योंकि ही वॉज वेरी यंग, तो उन्होंने बहुत ये अभयदान को स्ट्रेंथन करने के बहुत से प्रोग्राम उन्होंने किए।
हम्म।
तो मैं एक दो एग्जांपल दे सकता हूँ। 1972 में उन्होंने पहले बार हमारे देश में मास मैरिज का प्रोग्राम शुरू किया।
अच्छा।
मास मैरिज मतलब उन लोग उन दिनों बहुत गरीब लोग थे, थे उनका बिगेस्ट एक्सपेंसेस शायद आज भी है मैरिज के लिए खर्च कर देते हैं, तो अपना खेती बेच करके बच्ची का मैरिज करवा देते हैं।
हम्म।
तो उन दिनों वो आकर के पूछते थे हमको बहुत गरीब मतलब डिफ़िकल्टी हो गया है मैरिज करवाने के लिए, तो ये सब सोच करके क्यों ना हम टेंपल में मैरिज का प्रोग्राम करवाएंगे। एक ही टाइम में सौ डेढ़ सौ जोड़ियों को शादी करवाना, उनको मदद दे करके जो कपड़ा देना है या मंगलसूत्र देना है वो सब दे करके इन्होंने शादी का प्रोग्राम शुरू किया।
और सबका खाना भी वहीं हो जाएगा।
खाना, हाँ, द बीस बीस लोगों को खाना।
हम्म।
आज तक के ये सब हर साल हो रहा है अब, लेकिन आज के आज की तारीख में बहुत लोगों ने इसका आ, मतलब वो भी उन्होंने शुरू किया है, स्पेशली पॉलिटिकल लोग। हाल ही में अंबानी जी भी किया, उन्होंने भी उनके बेटे के शादी से पहले मास मैरिज उन्होंने करवाया। लेकिन ये इन्होंने 1972 से करीब बावन सालों से कर रहे हैं।
हम्म।
अभी पंद्रह हज़ार से ज़्यादा जोड़ियाँ dharmasthala में जुड़ गए हैं।
हम्म।
तो उन्होंने ऐसा इनोवेटिव थिंग्स किया। 1982 में उन्होंने दो इंस्टीट्यूशन स्टार्ट किए। एक तो rural development self employment training institute. उन दिनों 40 साल पहले आप जानते हैं कि एम्प्लॉयमेंट का बहुत ज़्यादा ज़रूरत था, अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा था। तो अनएम्प्लॉयमेंट को निकालने के लिए सेल्फ एम्प्लॉयमेंट कराना, जैसे गांव में एक गाय दो गाय पालना, थोड़ा एक शॉप खोलना, बार्बर, ऐसा कुछ छोटा छोटा काम करवाने का उन्होंने ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट आत्मनिर्भर।
हम्म। आत्मनिर्भर।
आज की तारीख में इतना ये फेमस हो गया कि इसको सेंट्रल गवर्नमेंट में ले करके हर डिस्ट्रिक्ट में एक रूट सेट किया है।
हम्म।
Self Employment Training Institute. It was taken over in the year 2008 by the government of India as a national program, and today there are, I think, 600 root cities. A program of which Dr. Hegde is still the chairman of the all the root cities. He sits on the meeting of all the root cities, but it is taken over by the government.
What is cities?
Uh, Self-Employment Training Institute, Root City, Rural Development and Self-Employment Training Institute.
Okay. Okay.
तो इन्होंने ये ये बहुत इनोवेटिव काम था उन दिनों 1982 में। उसके साथ ही साथ इन्होंने एक और काम किया कि उन दिनों मैं 1974 में आपको मैं बताऊंगा तो लैंड रिफॉर्म्स एक्ट आया Karnataka में। जब लैंड रिफॉर्म्स आया तो dharmasthala में बहुत लैंड था, क्योंकि ये लैंड डोनेशन भी एक पूजा थी उन दिनों।
हम्म।
करीब दस हजार एकड़ तक उनका पास dharmasthala में, मतलब dharmasthala का लैंड्स Karnataka के अलग अलग जगहों में बिखरा हुआ था। तो इन्होंने 1974 के लैंड रिफॉर्म्स एक्ट में मेरे ख्याल से करीब पाँच छः हज़ार एकड़ लैंड डोनेशन कर दिया। उसमें से बहुत ज़्यादा लैंड तो dharmasthala temple के आसपास ही थे।
हम्म।
तो उस समय करीब मैं समझता हूँ कि करीब अट्ठारह अठारह हज़ार एटीन थाउजेंड फार्मर्स जो लैंड ओनर्स बने ये dharmasthala के वजह से, और और लोग भी जो लैंड देना पड़ा उसकी वजह से बहुत लैंड ओनर्स बन गए, लेकिन उनके पास पैसा नहीं था कल्टीवेट करने के लिए।
हम्म।
तो इन 1982 हेगड़े जी ने डिसाइड किया मैं dharmasthala temple से दान करूंगा इन लोगों को कल्टीवेशन करने के लिए, जो dharmasthala के अगल बगल में जो बेलतंगड़ी तहसील में रहते हैं उनको मदद करने के लिए उन्होंने एक इंस्टीट्यूशन स्टार्ट किया, SKDRDP, Shri Kshetra Dharmasthala Rural Development Project.
हम्म।
Yes, तो ये टेम्पल मनी को जुडिशियसली उन्होंने यूज़ किया।
Brilliant.
Actually dharmasthala was about 10 years back was identified as the cleanest village in the cleanest religious town in the country by the India Today group.
अच्छा। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहूँगा इसमें छोटा सा कि हमारे जो मंदिर होते हैं अ, मतलब प्राय उसमें देखते हैं कि बहुत गंदगी होती है।
हाँ जी,
तो ऐसा मतलब पहले शायद होता होगा कि जो dharmasthala में भी शायद उतना क्लीन नहीं होगा। तो क्या आपके आपके एक्सपीरियंस में क्या चीज़ें हैं जो और जो टेम्पल्स हैं वो सीख सकते हैं खासकर हाइजीन क्लीनलीनेस के उसमें?
पहले तो बहुत ज़्यादा टॉयलेट फैसिलिटीज़ और फैसिलिटीज़ उन्होंने बनाया, पार्किंग फैसिलिटीज़ बनाया, वो तो हर जगह होते हैं, लेकिन सवाल ये उठता है कि toilets whether they are maintain properly, तो उन्होंने मेंटेनेंस के लिए बहुत ज़्यादा जोर दिया। दूसरा ये कि personally ensure that it is maintained tidily and वो जो देते हैं, मतलब जैसे कि उधर बस स्टैंड है और थोड़ा अदर फैसिलिटीज़ है, होटल्स है, उनको कहते हैं कि आप ठीक इसको ठीक रखिए क्योंकि ये टेम्पल प्रीसिंक्ट्स के, तो वो के कल्चर उन्होंने डेवलप किया हुआ है कि, कि इधर पीना नहीं है, सिगरेट फेंकना नहीं है, ठीक से रखना है, तो ये क्लीनलीनेस हो गया।
hmm.
दूसरा है कि खाना खिलाना, वहाँ पर बहुत ज़्यादा हाइजीन, क्वालिटी और सर्विसिंग उन्होंने बहुत ज़्यादा अहमियत दे करके उसको ठीक से मेंटेन किया।
हम्म।
और कुकिंग में भी और स्टीम कुकिंग उन्होंने किया बहुत ज़्यादा, तो therefore there is no smoke, there is no fire, so it's all smoke, uh, steam driven, and therefore you can see a very clean this thing, and also maintain keeping the vegetables, vegetables, uh, storerooms, godowns.
हम्म। fresh.
So there is a lot of system actually developed in dharmasthala to all these activities. There is a separate godown department, there is a separate kitchen department, there is a separate maintenance department.
So एक इंस्टीट्यूशनलाइजेशन कर दिया है हर चीज का And professional.
100%. So you can see a lot of innovations that you see, uh, that is not normally seen in other temples.
Hmm. Sir अब बात करते हैं कि जो Rural development project है टेंपल का, उसके बारे में बात करते हैं जिसके आप Executive Director थे तेईस साल तक। पर उस पे आने से पहले हम थोड़ा बात करते हैं रूरल इकोनॉमी की, कि वहाँ पे प्रॉब्लम क्या है, गाँव की अर्थव्यवस्था में क्या दिक्कतें हैं।
एक तो यह है कि डिपेंडेंसी ऑन फार्मिंग। तो अब आप जानते हैं कि 54% of our population is still dependent on farming activities. तो उनका आउटपुट क्या है, जीडीपी का 15% है। On the one hand when you look at the GDP, the, the dependency on farming is too high. It has to be brought down. And on the other hand, people are saying they cannot do farming because there is a labor shortage. So one issue to, uh, free the labor out of the, uh, uh, agriculture farming is to mechanize. But then this, what will happen to this, uh, free labor? What will you do with them?
हाँ, ये भी, ये सबसे बड़ा इशू है कि हम खेती नहीं करना चाहते, हम खेती से निकलना चाहते हैं, पर निकल के जाएं कहाँ, ये भी बहुत बड़ा इशू है।
Yeah. दूसरा रूरल एरिया में यह है कि availability of cash for consumption purposes वो बहुत कम है।
हम्म।
मतलब कि इनका at least in South India and in North India I have seen your per capita income in Uttar Pradesh is quite low. In Karnataka it is 3 lakh rupees.
Hmm.
In, in uh, Uttar Pradesh is 1 lakh. And at places in Uttar Pradesh like 60,000. तो that is hand to mouth existence. तो कंजम्पशन का अगर आप मान लीजिए आपका घर बनाना है या टॉयलेट बनाना है, बच्चों को स्कूल भेजना है या हॉस्पिटल को जाना है, तो आपके पास पैसा नहीं है। तो मतलब there is deficiency of surplus money that is not available. तो ये एक प्रॉब्लम है। तीसरी, and it it is you can but we have to face it, is that there is a lot of bad habits, vices in the villages. Almost most men today drink liquor.
गांव में
हाँ तो सर बिल्कुल बिल्कुल, ये पीना सब इंडिया में हर विलेज में पीना एक फैशन हो गया है।
ये तो नॉर्थ साउथ सब एक जगह। हम्म। हम्म।
लेकिन जब आपका इनकम 200 रुपया 300 रुपया है और 100 150 का आप पी लेते हो, तो एक दो डेढ़ सौ रुपया आपसे बचा है, तो घर सिर्फ चलाना होता है और कुछ ज़्यादा काम नहीं है। Vices are taking away a lot of income. See, in most state government, at least in Karnataka, I want to tell you, Karnataka के एनुअल बजट का इनकम का 25,000 करोड़ रुपया सिर्फ लिकर के टैक्स से आता है।
हम्म।
तो कितना पीते होंगे टैक्स, आप मान लीजिए 28% है, तो कितना पीते, 1 लाख करोड़ रुपया का पीते होंगे लोग Karnataka में।
हम्म।
उसमें ज़्यादा, बहुत ज़्यादा गांव में भी बहुत ज़्यादा पी लेते हैं। तो वाइजेस जो है वो बहुत ज़्यादा हमको खा रहा है।
बिल्कुल।
चौथा यह है कि अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है यंगस्टर्स को।
हम्म।
तो यंगस्टर जब वो मतलब अपने टेंथ पास हो गया तो या तो कॉलेज चला जाएगा या तो सिटी चला जाएगा कोई छोटा मोटा काम करने के लिए। तो this is also a problem. And fifth ये है कि कल्चरल डिसरप्शन। तो अब फार्मिंग कम हो रहा है, लोग बाहर जा रहे हैं, तो कल्चर, हमारा विलेज कल्चर कौन देखेगा? तो वो बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस्ड हो रहा है टीवी और मीडिया से और ये मोबाइल से बहुत ज़्यादा कल्चरल शॉक हो रहा है गाँव में। और छठवां ये है कि आजकल इतना होने के बाद भी casteism is still there and ये कैस्टिज्म अवॉइड करने के लिए जो बहुत गरीब लोग हैं, गरीब से जो गरीब लोग, वो छोड़ रहे हैं गांव।
हम्म।
अगर आप सिटी में जाएंगे वो आपका कैस्ट से कोई देखेगा नहीं, तो कैस्टिज्म कम हो जाएगा। तो लोग गांव छोड़ के भाग रहे हैं, तो आपको बहुत ज़्यादा और दिक्कतें आ रहे हैं इस डाइवर्शन की वजह से।
हम्म।
बहुत जो बहुत ज़्यादा गरीब है वो सिटी के तरफ जा रहा है, वो जो बहुत ज़्यादा गरीब है वही आपका काम करता था गांव में, वो कम हो रहा है। तो ये it's becoming a complex situation.
हम्म।
Government कोशिश,
तो लेबर शॉर्टेज का जो एग्रीकल्चर लेबर शॉर्टेज का भी एक बहुत बड़ा कारण ये है, क्योंकि जातिवाद से लोग परेशान होके वो छोड़ रहे हैं वहां पे।
हाँ, लेकिन मैंने पहले शुरू में किया कि कहा कि मैकेनाइजेशन होना चाहिए, आ, ये अच्छा है कि लोग जा रहे हैं, लेकिन it is not being replaced by machines.
हम्म।
It's
तो ये बहुत सारा जो आपने फैक्टर्स बताए इतने सारे, वो रूरल डिस्ट्रेस को जन्म दे रहे हैं बहुत ज्यादा।
बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा रूरल। हाँ, इसके साथ एक और मैं बात आपको करना चाहता हूँ, एस्पिरेशंस बहुत ज़्यादा बढ़ गया है।
हम्म।
अब ये मैं मोबाइल, एक छोटा सा मोबाइल में देखूंगा कि किसी टीम, किसी सिटी में कैसे लोग रहते हैं। वो एक उनका, मेरा नेबर का बच्चा जो मैं से मेरे जैसे ही गरीब था, वो अचानक एजुकेशन ले लिया, इंजीनियरिंग कर लिया, वो सॉफ्टवेयर इंजीनियर बन गया, तो उसको एक लाख रुपए इनकम है, मुझे तो कुछ भी नहीं है।
हम्म।
तो ये जो अवेयरनेस जो आया है, ये भी तो बहुत ज़्यादा डिस्ट्रेस कर रहा है। तो
क्योंकि चकाचौंध तो दिख रहा है मोबाइल में, वही है जिन ऐसा लग रहा है कि सब अरबपति करोड़पति बन रहे हैं और हम कहीं ना कहीं पीछे छूट रहे हैं।
हाँ हाँ, ये सर, हाँ जी, हाँ,
हमने पूरा एक डिस्कस किया कि क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं। dharmasthala manjunatha swamy temple है, उन्होंने क्या किया, उनका जो रूरल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है उसके बारे में बताइए कि उन्होंने क्या-क्या किया।
manjunatha swamy
आपके अंडर Executive Director थे आप 23 साल तक, तो क्या-क्या प्रोजेक्ट्स थे जो इन इश्यूज को रूरल इकोनॉमी में इन इश्यूज को टैकल करने के लिए?
तो SKDRDP जो है उन्हों ये इन्होंने इसलिए स्टार्ट किया कि जो स्मॉल फार्मर्स है उनको मदद दे, तो ताकि इनका इनकम लेवल्स बढ़े। तो जैसे कि जो सब मशीन, थोड़ा एक इक्विपमेंट चाहिए, सीड मटेरियल चाहिए, और जब वो अपने खेत में काम करते तो उनको खाना खिलाने की आम, मदद करना, ऐसे उन्होंने सोच करके इन्होंने शुरू किया। तो दस साल तक ये चला, तो करीब पंद्रह हज़ार छः सोलह हज़ार फार्मर्स थोड़ा अपना इनकम बढ़ाया, लेकिन आगे नहीं जा रहा था।
हम्म।
तो नाइनटीन नाइन्टी वन में उन्होंने ये फार्मर्स का Self Help Group बनाना शुरू किया, समूह जो कहते हैं। नाइनटीन नाइन्टी वन में समूह उन्होंने बनाना, तो समूह जब बनाएंगे तो बैंक में अकाउंट खुलेगा, बैंक में अकाउंट खुलेगा तो थोड़ा क्रेडिट ले सकते हैं और अपना इन्वेस्टमेंट ज़्यादा कर सकते हैं। इस सोच करके ये SKDRDP ने अपना अलग नेक्स्ट स्टेप लिया। तो 1995 में आपने सोचा होगा, आपने देखा होगा कि माइक्रो क्रेडिट मतलब जो एक्सेस टू क्रेडिट जो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम था। I want to tell you in 2006 there is a there is a report given by Rangarajan, the then advisor to the Prime Minister, economic advisor to the Prime, and he stated, and it is not um, uh, very old, in 2006 he stated, uh, in India, 24% of people are having access to formal credit, which is banking credit.
hmm. Hmm.
And um, almost like 27%, 26% have access to informal credit, money lenders. 50% people do not have any access to any credit. That was in 2006.
hmm.
So 50% people गांव में जिनको कोई पैसा ही नहीं मिलता था, इनका अकाउंट भी नहीं था, बैंक में भी नहीं, आ, ले ठेकेदार मतलब लेवा देवी मतलब मनी लेंडर के पास जाएंगे, आठ परसेंट दस परसेंट महीने का इंटरेस्ट ब्याज में आप लेते थे, बहुत ज़्यादा मुश्किल था।
hmm.
तो इसको फाइट करने के लिए नाइनटीन नाइन्टीज़ में ये माइक्रो क्रेडिट प्रोग्राम बना। तो इसीलिए माइक्रो क्रेडिट जो मूवमेंट बांग्लादेश में शुरू हुआ, उसका अगला फॉर्म जो Self Help Group movement है, तो ये नाबार्ड के ज़रिए इंडिया में शुरू हुआ। तो 1995 में Self Help Group बनाए, हमने भी बनाया हमारे, लेकिन बैंक को बैंक ओपन करने के लिए भी तैयार नहीं, अकाउंट ओपन करने के लिए भी तैयार नहीं।
हम्म।
नाबार्ड का डायरेक्शन है, आरबीआई का डायरेक्शन है, अकाउंट नहीं खुलते हैं, अकाउंट खुलते हैं तो पैसा नहीं मिलता। एक लाख एक साल तक आप सेविंग करते रहो, उसके बाद पैसा मिलेगा। ऐसा एक माहौल था है, लेकिन मिलता नहीं।
सर ये कितना इम्पोर्टेंट है credit, access to credit rural distress को सॉल्व करने के लिए? मैं चाहूँगा कि आप थोड़ा सा उसको एक्सप्लेन भी करें।
Access to credit is very important for increasing the employment potential through income बढ़ बढ़ाने के लिए, लाइवलीहुड जो हम कहते हैं। Access to credit is also important for infrastructure बढ़ाने के लिए, मतलब आप टॉयलेट बनाना चाहते हैं या घर बनाना चाहते हैं। एक एस्टिमेट के मैं आपको कहना चाहता हूँ कि हमारे देश में आज भी दो करोड़ पक्का हाउसेस की ज़रूरत है। दो करोड़ इंटू पाँच लाख करोड़ तो कहोगे तो मिनिमम दस लाख करोड़ गरीब लोगों को घर बनाने के लिए चाहिए। ये गांव में मैं कह रहा हूँ, और शहर में तो बात अलग है। तो घर बनाना, टॉयलेट्स बनाना, education, health and Also for consumption purposes, मतलब टीवी खरीदना, वाइट गुड्स खरीदना चाहते हैं, तो credit is very much required as it is for a middle class person, it's same thing for poor person. इसको एक मैं एग्जांपल के जरिए आपको देना चाहता हूँ।
हम्म।
आपके नोएडा में स्ट्रीट वेंडर्स है। स्ट्रीट वेंडर सुबह निकलता है पाँच बजे, उसके खाली कार्ट लेकर के निकलेगा, वो लेंडर के पास आएगा, हज़ार रुपया लेगा, हज़ार रुपये में केला खरीदेगा, उसको केला डालेगा और बेचते जाएगा, और बेचते बेचते शाम तक वो बेचेगा, पूरा बेच देगा तो उसको पंद्रह सौ रुपया मिल जाएगा। हज़ार रुपया का केला खरीदा था, वो पंद्रह सौ मिल जाएगा। वो लेंडर के पास जब हज़ार रुपया लेता है तो लेंडर उसको हज़ार रुपया नहीं देता है, उसको नौ सौ रुपया देता है या आठ सौ, कभी आठ सौ भी दे देता है। वो बोलेगा शाम को तुमको हज़ार रुपया देना है, तो ये केला पूरा दिन बेच करके शाम को आकर के हज़ार रुपया दे करके चले जाएगा। उसके पास बचा है तीन सौ तीन सौ चार सौ रुपया, तो उसका गुजारा हो गया तीन सौ चार सौ रुपये में। लेकिन ये लेंडर को कितना पैसा मिला आप सोच सकते हैं क्या? If he takes two hundred rupees on thousand rupees in a day, his interest rate is seven thousand two hundred percent flat. आपके गांव के शहर में ऐसा हो रहा है। ये पोजीशन सारे देश में है। लोगों का अगर पैसा, पैसों की जरूरत है तो बहुत ज़्यादा ब्याज दे करके खरीदना लेना होता है। तो इसीलिए मैं अब वो तो seven thousand two hundred percent था, ये microfinance institution जो है वो थर्टी परसेंट को दे रही है, तो उसे बहुत ज़्यादा बेटर हो गया ना सर। बट इसी ये microfinance जो है पच्चीस तीस परसेंट जब तक ये लाइवलीहुड का तक सीमित है यार, जब तक ये इमरजेंसी कम कंजम्पशन कंजम्पशन लोन तक सीमित है, ये अच्छा चल रहा है। बहुत ज़्यादा पैसा नहीं चाहिए, छोटा पैसा चाहिए तो मैं वापस कर दूंगा। लेकिन आप जब माइक्रो एंटरप्राइज पे जाते हो, लाइवलीहुड को आगे बढ़ाना चाहते हो या घर बनाना चाहते हो, मान लीजिए आप दस लाख का एक घर बन, वहाँ तो तीस परसेंट लोन लेकर के आप घर तो बना नहीं पाओगे।
हम्म।
तो एस्पिरेशंस जब बढ़ जाते हैं तो microfinance थोड़ा कम हो जाता है। लेकिन इसके अलावा एक और ब्यूटीफुल सीन यह है कि हमारे देश में पब्लिक सेक्टर बैंक में छः सात परसेंट में फंड पड़ा हुआ है, जो आप बहुत अमीर लोगों को देते हो या सिक्योर्ड एडवांसेस में देते हो, जैसे कि कार खरीदते हैं, जैसे कि सैलरी वालों को हाउसिंग लोन देते हो, बहुत कम इंटरेस्ट में देते हो।
हम्म।
In the year 2001 this was liberalised also, interest rate liberalisation also happened.
आठ नौ percent.
तो पर्पस के देख करके, सिक्योरिटी के देख कर करके आप बहुत ज़्यादा कम इंटरेस्ट में देते, लेकिन गरीब लोगों को नहीं, क्योंकि उनके पास सिक्योरिटी नहीं है, उनके पास पर्पस भी नहीं है, उनके पास इनकम भी नहीं है।
हम्म।
ये एक मान लीजिए एक प्लम्बर है जो हर रोज़ हज़ार रुपया कमाता है, लेकिन वो जा कर के दो लाख का लोन नहीं ले सकता बैंक में, क्योंकि उसका हज़ार रुपये का इनकम सर्टिफिकेट उसके पास नहीं है।
हम्म।
आप अगर सैलरी लेते हो तो वही हज़ार रुपये आप सैल तीस हज़ार रुपये आपका सैलरी है तो आपको इनकम सर्टिफिकेट मिलता है। प्लम्बर को कहाँ मिलता है? तो वो जाएगा माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन में। तो इसको फाइट करने के लिए SKDRDP ने एक तो बैंक में पैसा पड़ा हुआ है, दूसरा ये माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन बहुत हाई इंटरेस्ट में लोन में दे रहे हैं। इसको फाइट करने के लिए SKDRDP में समूह बनाने का काम किया, सेल्फ हेल्प ग्रुप। ये सेल्फ हेल्प ग्रुप को हमारे गारंटी में हमने बैंक को लिंक किया।
अच्छा।
वैसे भी गवर्नमेंट का ऑर्डर है, मतलब आरबीआई का डायरेक्शन है, सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाना चाहिए, गरीब लोगों को पैसा देना चाहिए, लेकिन बैंक को जब इतना मैकेन मशीनरी नहीं है तो कैसे देंगे? वो करेंगे, हाँ दे देंगे, गवर्नमेंट डायरेक्टिव है तो थोड़ा दे देंगे, लेकिन वो इन्फिल्ट्रेशन नहीं हो रहा, मतलब पैसा जा नहीं रहा, because the people think that is that is a risky business. So banks are not, because banks have no approach to go to this poor man to lend to him. ये इसलिए नहीं हो रहा है, गवर्नमेंट मशीनरी को लेकर के आप चलते रहेंगे, ये गवर्नमेंट मशीनरी में ये इक्विप्ड नहीं है गरीब लोगों को पहुंचने की, उसके लिए एक सेपरेट मशीनरी चाहिए।
हम्म।
वो मशीनरी है माइक्रो क्रेडिट, जहाँ पर मतलब गरीब लोगों के से चुने हुए लोग उनके साथ मिल करके उनका फॉलोअप करके उनको पैसा दे करके पैसा वसूल करना। तो इसलिए हमने ये रिस्पॉन्सिबिलिटी लिया, टेम्पल ने जो ये ट्रस्ट बनाया उस ट्रस्ट ने इसका रिस्पॉन्सिबिलिटी लिया। हमने एक बैंक को कहा हम गारंटी देते हैं, ये गरीब लोग पैसा जो लेते हैं उसका वापस करने का हमारा गारंटी है, हमारा गारंटी में पैसा दीजिए।
हम्म।
तो ऐसे शुरू किया 2001 में एक मेजर ऑपरेशन हमने शुरू किया, access to credit to people, poor people in the state of Karnataka.
तो वो कितना परसेंट पे आप लेते थे और कितने पे आप लेंड करते थे?
क्योंकि हमको गांव में काम करना है, लोगों के साथ ही रहना है, तो हमको एक स्ट्रक्चर बनाना है और मैकेनिज्म टेक्नोलॉजी भी लाना है।
हम्म।
तो we are I think in very innovative in that, and we are therefore we said we require about 5% as our margin to operate. And Reserve Bank had told it can go up to 10-12%. That is what they have told for MFI. That's why MFIs are charging 22 to 30% microfinance institutions.
Micro finance institutions.
लेकिन हमने कहा हमको 5% काफ़ी है, 5-6% काफ़ी है। तो उसमें लेकर के हमने काम शुरू किया। तो बैंक लो, लोन को लोगों को समूह को देते थे और कमीशन हमको मिलता था। 2006 में एक बड़ा सा सर्कुलर आया रिजर्व बैंक से, business correspondent. Business correspondent and banking facilitator was one such circular which allowed the banks to appoint agents.
अच्छा।
ये हमारा दरवाज़ा खुल गया, इसके वजह से हम डायरेक्टली बैंक का एजेंट बन गए।
क्या समूह बनाने का एजेंट, समूह को पैसा दिलाने के एजेंट। तो हमने बहुत ज़्यादा रूल्स रीडिफाइन किया। समूह को पहले तो उनके सेविंग्स के ऊपर आधार पर पैसा मिलता है। समूह सेविंग करता है दस रुपया एक हफ्ते में, या मान लीजिए पचास रुपया एक महीना। दस आदमी फिर सेव करते हैं पाँच सौ रुपया एक महीना, और साल में सेव करते हैं छः हज़ार रुपया। अगर वो उसको समूह, उस समूह को बैंक अगर पच्चीस हज़ार रुपया देते हैं, दस लोग कैसे बांटेंगे उसको? तो हमने उसको रीडिफाइन किया। हमने कहा हमारा गारंटी है, ज़्यादा समूह को ज़्यादा पैसा दे दो।
हम्म।
आज के तारीख में एक नया समूह को जो आज बना है उसको तीन महीने के बाद छः लाख रुपया बैंक देता है, क्योंकि हमारा गारंटी है।
हम्म।
तो आप माइक्रो एंटरप्राइज कर सकते हो, लाइवलीहुड कर सकते हो, उसका ब्याज कम है। जो microfinance का बाईस परसेंट है, वहाँ पर हम तेरह परसेंट, साढ़े तेरह, चौदह परसेंट में हम पहुँचाते हैं पैसा समूह के ज़रिए लोगों को।
हम्म।
तो इसके वजह से Karnataka में एक बहुत साइलेंट रेवोल्यूशन हो गया, मैं कह सकता हूँ। पिछले बीस साल में Karnataka में गरीब लोगों के हाथ में एक लाख बीस हजार करोड़ रुपया पहुंचा, जो जो हमारे थ्रू, हमारे थ्रू, जो बैंक का पैसा है, जो microfinance का पैसा नहीं है, जो बैंक का पैसा है।
आप आपके थ्रू।
आज भी आप जानते होंगे बैंक में, बैंक में अगर कोई जनरल लोन मिलता है तो करीब बारह, साढ़े बारह या तेरह परसेंट पे मिलता है। लेकिन हमने ऐसा काम किया, बैंक को बोला कि हमारा गारंटी है, हंड्रेड परसेंट रिकवरी गारंटी, हमने लिख के दिया हंड्रेड परसेंट रिकवरी देंगे, लेकिन आपका एम सी एल आर जो है उसमें हमको पैसा चाहिए। गरीब लोगों को एम सी एल आर मतलब उनका लेंडिंग रेट होता है, उस लेंडिंग रेट का जीरो पॉइंट वन परसेंट ज़्यादा या जीरो पॉइंट टू परसेंट ज़्यादा करके बैंक ने उस समूह को दिया। उसके पास, उसके साथ हमारा पाँच परसेंट कमीशन भी ऐड करके दिया। तो समूह को तेरह, साढ़े तेरह परसेंट में पैसा मिला, उसने समूह ने मेंबर को दिया। तो ऐसा कर करके ये बहुत ज़्यादा पैसा बैंक के, बैंक से निकलकर लोगों के पास पहुंच गया।
और ये सारे मतलब ज़्यादातर रूरल लोग थे, मतलब गांव के लोग थे।
मैक्सिमम मतलब मैं अब आज की तारीख में मेरा इंस्टीट्यूशन में पचपन लाख फैमिलीज जुड़े हुए हैं, जिसमें एट्टी परसेंट विलेज है, विलेजर्स है, और ट्वेंटी परसेंट अर्बन एरियाज भी है।
हम्म।
तो और हमने बहुत ज़्यादा रीडिफाइन किया ये कि एक तो सही सेविंग्स ओरिएंटेशन से निकाल करके नीड बेस्ड पे हमने किया। उनको पचास हज़ार के है तो पचास हज़ार मिलना चाहिए, एक लाख की ज़रूरत है एक लाख, एक लाख, इतना सेविंग किया नहीं, सेविंग के निकाल करके नीड ओरिएंटेड हमने लेंडिंग का।
तो वो कैसे करते हैं? मतलब हमको जैसे कुछ छोटा काम शुरू करना है तो उनको भाई कि तुमको इतने रुपए चाहिए, तो ये कौन एनालिसिस और वो सब आप कर, लोग करते थे Self Help group के साथ मिलके?
हाँ हाँ जी, मेरे पास इस संस्था में आज की तारीख में पैंतालीस हजार वर्कर्स है।
हम्म।
इनको सैलरी मिलता है इस संस्था से जो चैरिटेबल ट्रस्ट है। तो क्या करते हैं, फरवरी ऑफ एवरी ईयर हमने एक क्रेडिट प्लान बनाते हैं हर समूह का। हर समूह में हर समूह के मेंबर्स के साथ बैठ करके आपको इस साल की क्या ज़रूरत है, गाय खरीदना है, बेटी की शादी करना है, या बेटी को इंजीनियरिंग पढ़ाना है, पचास हज़ार चाहिए, एक लाख चाहिए, दो लाख चाहिए, या ऐसा आपको क्रेडिट प्लान बनाओ।
हम्म।
अभी तक आपका बैंक आपको तो मतलब मेच्योर एस है, आपके पास पैसा है, इस साल आपको कितना पैसा चाहिए, आपके समूह के दस लोग हैं, दस लोग इतना इतना काम वो क्रेडिट अप्रेजल करते हैं, क्रेडिट रिक्वायरमेंट देते हैं, तो इसको हम क्रेडिट प्लान कहते हैं। इसको हम अपलोड करते हैं अपने कंप्यूटर में और उसके हिसाब से हम बैंक को बोलते हैं कि आ, इस साल का हमारा क्रेडिट रिक्वायरमेंट इतना है।
हम्म।
आप पिछले आठ दस साल से हर साल का हमारा क्रेडिट रिक्वायरमेंट करीब पाँच हज़ार करोड़ से लेकर के आज की तारीख में करीब बीस हज़ार करोड़, एक ला एक साल में बीस हज़ार करोड़ का क्रेडिट प्लान हम बनाते हैं।
हम्म।
तो उसके बाद जब भी उनको ज़रूरत पड़ता है, ये समूह मिलता है, हर हफ्ते मीटिंग करता है। उनके पास एक ऐप होता है, हर आदमी के पास ऐप है, तो उनको लोन चाहिए तो ऐप में भर देता है, हमारा डेटाबेस में आ जाता है। तो हमारे पास आ, हमको पता होता है कि इस समूह के इसमें लोन रिक्वेस्ट है,
प्रोस्पेक्टिव पता चल जाता है कि, कि कितना कितना कहाँ कहाँ किसको कितना चाहिए।
हाँ हाँ, कंप्लीट वो क्या कहते हैं डायनामिक्स ट्वेंटी फोर बार सेवन हमारा पास डेटाबेस है, वो ट्रैक करता है।
तो आप रिकवर कैसे करते हो ये सब? क्योंकि जो बैंक नहीं कर पा रहे हैं कि जिस वजह से कि वो रिकवर नहीं करना चाहते या उनके पास रिकवर करने के लिए कुछ है नहीं, क्योंकि गरीब लोग हैं। तो इसका आपके रिकवरी मेथड्स ऐसे क्या हैं कि आप उनसे रिकवर कर लेते हो हंड्रेड परसेंट? क्या आप आप भी मतलब मार पिटाई करते हो उनके साथ या क्या है? या फिर एक क्योंकि एक धार्मिक institution है तो वो डर है कि ये भगवान का इसमें वो है हमारा।
या हाँ, इससे पहले मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूँ। जैसे मैंने नीड बेस्ड कहा और इंटरेस्ट रेट भी मैंने कम कर दिया। तीसरा ये कि अराउंड 2011 में DF department of financial services में एक सर्कुलर निकाला, जिसमें उन्होंने कहा कि ऐसे एजेंट्स को अपॉइंट करना चाहिए, मेरे जैसे जो एजेंट हैं ऐसे गांव में ये अपॉइंटमेंट करो। उन्होंने हंड्रेड बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट में वही काम शुरू करने के लिए डायरेक्शन दिया था डीएफएस ने। तो उसमें वो एक और चीज़ उन्होंने लाया था कि ये समूह को टर्म लोन की ज़रूरत के बदले में आप ओडी फैसिलिटी दे दो, ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी या कैश क्रेडिट फैसिलिटी दे दो।
हम्म।
मतलब समूह के पास हर जगह हर टाइम पे पैसा रहेगा।
आदमी जब चाहे, मेंबर जब चाहे ले सकता है और वापस कर सकता है, और जो वापस पैसा आया वो दूसरे मेंबर को लेने के लिए समूह के पास रहेगा। वरना टर्म लोन रहेगा तो क्या होगा, मेंबर वापस करेगा, फिर बैंक को फिर लोन सैंक्शन करना पड़ेगा, वो तो मैनेजर को पैसा काम बढ़, बढ़, बढ़ जाएगा।
हम्म। ठीक।
तो 2012 में हमने इसको जोर से इम्प्लीमेंट किया Karnataka में। हमारे आज की तारीख में छः लाख पचास हज़ार समूह है, हर समूह को कैश क्रेडिट लिमिट है। और कैश क्रेडिट लिमिट कितना, वो अकाउंट हमने सेविंग्स अकाउंट नहीं खोलते हैं, हम सिर्फ डायरेक्ट कैश क्रेडिट अकाउंट खोलते हैं। पाँच लाख का, छः लाख का कैश क्रेडिट अकाउंट खुल जाता है और हमारा जो रिक्वायरमेंट आता है उसके हिसाब से हम बैंक को बोलते हैं कि इस समूह के इस आदमी को पैसा चाहिए। आज तो, आज की तारीख में तो वो सबका अकाउंट भी खुल गया है, इंडिविजुअल अकाउंट भी है, तो समूह का इस अकाउंट में इतना पैसा जाना चाहिए। हम उसको एग्रीगेट करके बैंक को टेक थ्रू, थ्रू मेल भेज देते हैं, वो it is all completely what digital, तो पैसा चला जाता है, समूह के डेबिट हो जाता है, मेंबर अकाउंट को क्रेडिट हो जाता है। तो ये जो हमने किया ये रेवोल्यूशनरी हो गया।
हम्म।
तो समूह में किसी को वेट करने की जरूरत नहीं है। बैंक को छः छः महीने, मैंने आपको 2009 का एक मैं एन एस एस ओ सर्वोस का survey, N S S national sample survey organisation का एक रिपोर्ट आपको मैं बताना चाहता हूँ। वो कहता है समूह S H G movement which is very strong movement जो एन आर एल एम कंट्रोल्ड है, वो कहता है कि समूह खोलने के बाद, लोन एप्लीकेशन करने के बाद 33 हफ्तों के बाद पैसा मिलता है, आफ्टर 33 वीक्स। इतना वेटिंग करने के बाद अगर कोई किसी को पैसा मिलता है क्या वापस करेगा? लेकिन हमने उसको, उसको कंप्लीटली हमने स्टॉप कर दिया। मतलब टुडे आप पैसा मांगोगे तो शाम को आपका पैसा मिल जाएगा।
अच्छा।
हाँ, विद इन 24 आवर्स। आपका ऐप इमरजेंसी लोन है तो आपको इमीडिएटली मिल जाएगा, आपके अकाउंट में पैसा आज शाम को मिल जाएगा।
हम्म।
तो वो ये पाँच हज़ार दो हज़ार नहीं, लाखों रुपया, up to five lakh rupees एक आदमी को, वो हमने एक दिन में दे देने क्या ये सिस्टम हमने डेवलप किया। इसके वजह से इनका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ गया। एक तो ये तो हमारे साथ है, ये दिक्कत में या जब भी चाहिए ये हमारे साथ है, ये ज़रूरत नहीं हमको बैंक में जा करके रिकॉर्ड के बाद रिकॉर्ड के रिकॉर्ड के बाद रिकॉर्ड और डेट के बाद डेट, ये सब नहीं है।
हम्म।
हमारे गांव घर में बैठेंगे, मीटिंग करेंगे, डिसीजन लेंगे, मिल जाएगा। ये हमारे साथ ही SKDRDP हमारे साथ है। तो ये गारंटी जो है
हम्म। ये कम्युनिटी का पावर है।
कम्युनिटी का पावर। और आपने कहा भगवान की डर, भगवान की डर नहीं, रिलेशनशिप टूटने की डर।
हम्म।
हम पैसा नहीं देंगे तो SKDRDP हमारा साथ नहीं रहेगा। SKDRDP सिर्फ पैसों के लिए नहीं है, SKDRDP आपके हेल्थ के पास है।
हम्म।
मतलब हमने एक हेल्थ इंश्योरेंस प्रोग्राम निकाला 2003 में सर, जब universal health government of India का नहीं था, तब हमने गरीब लोगों का, poor लोगों का हेल्थ इंश्योरेंस में मतलब we work with United India Health Insurance Company to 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 develop a health insurance product, जो आज के तारीख में एक करोड़ लोग हमारे हेल्थ इंश्योरेंस प्रोडक्ट में जुड़े हुए हैं, जबकि आयुष्मान भारत जारी है तब भी एक करोड़ लोग हमारे हेल्थ इंश्योरेंस प्रोडक्ट में हैं।
एक करोड़।
वो हाँ, वो पैसा दे करके हेल्थ इंश्योरेंस में ज्वाइन होते हैं, वो गारंटीड है। मतलब वो अगर उनको हॉस्पिटल में दिक्कत होगा तो वो फ़ोन हमको करेंगे, हम उधर जा करके हॉस्पिटल में बताएंगे कि ये इनका है, इनको करना चाहिए, ट्रीटमेंट करना चाहिए, बिल ज़्यादा हो गया तो हमको फ़ोन करेंगे।
तो वो जो फोर्टी फाइव थाउजेंड आपके एम्प्लॉयज हैं वो इंश्योर करते हैं ये सब चीजें।
हाँ, फोर्टी फाइव थाउजेंड, हाँ, जैसे कि और मान लीजिए हमारे पास एक कस्टमर सर्विस सेंटर है, मतलब एग्रीकल्चर इक्विपमेंट रेंटिंग सेंटर, जो गवर्नमेंट ऑफ Karnataka के साथ हमने शुरू किया है।
ये कई जगह सरकार ने भी शुरू किया है बट वो सक्सेसफुल नहीं हो पाया।
हाँ, मैंने हम लोगों ने 165 होबली में, मतलब there are about 830 hoblis in Karnataka state, 165 में हमने उसका काम लिया। अभी 11 साल हुआ है हम चला रहे हैं, हम लॉस में हैं लेकिन हम चला रहे हैं, क्योंकि ये इक्विपमेंट लोगों को ज़रूरत है।
हम्म। मैकेनाइजेशन चाहिए।
हाँ, मैकेनाइजेशन के लिए हमने करीब डेढ़ सौ करोड़ रुपया इन्वेस्ट किया हुआ है मैकेनाइजेशन के लिए।
हम्म।
तो ये रिश्ते टूटने की बात आती है तो लोग चाहते हैं,
क्योंकि क्योंकि आप देखिए कि एक गरीब आदमी है, किसी गांव में है, तो वो आपके इंस्टीट्यूशन और टेम्पल से वो स्पिरिचुअली जुड़ा हुआ है, फाइनेंशियली जुड़ा हुआ है, सोशली जुड़ा हुआ है, और उसका पूरा जो इकोसिस्टम, उसका जो पूरा वेलफेयर का उसका सिस्टम है, स्पिरिचुअली है, वो सारा वहां से जुड़ा हुआ है और उसके रिलेशनशिप है इंस्टीट्यूशन के साथ, तो वो कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहता वहां पे, ऑनेस्टली वो पे करता है। बट अगर मान लीजिए जेन्युइनली कोई फेल करता है कि वो नहीं दे पा रहा है, तो अब अगर इस सिचुएशन में उनको अलाउ करना चाहिए कि अगर नहीं दे पा रहे हो तो फेल कर जाओ, मतलब it should not be a big deal. नहीं तो अगर वो अगर फेल कर रहा है और फिर भी उसको देना पड़ रहा है तो फिर कहीं ना कहीं वो दिक्कत भी है।
<laughs> सही है, आपने सही कहा, लेकिन उससे पहले मैंने आपको एक और एक दो चीज़ और बताना चाहता हूँ।
जी।
ये रिलेशनशिप कितना और ज़्यादा मैंने हमने स्ट्रेंथन किया है। एक तो हमारे समूह के बच्चे इंजीनियरिंग पढ़ना जाता है, हम स्कॉलरशिप देते हैं उसको। आज की तारीख में पचास हज़ार स्टूडेंट्स करीब पचास करोड़ रुपए तक स्कॉलरशिप ले रहे हैं।
हम्म।
वही नहीं,
आपके ही इंस्टीट्यूशंस में या बाहर भी?
नहीं नहीं, सिर्फ हमारे समूह के बच्चे जो क्योंकि लोन लिए हैं।
अच्छा। नहीं नहीं, आपके जैसे एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं कहीं पे भी?
नहीं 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 नहीं, कहीं भी, कहीं Karnataka में कोई कोर्स उन्होंने लिया, वो बोलेंगे हम आपके समूह के बच्चे हैं, आपके मेंबर के बच्चे हैं और हम करना चाहते हैं, लेकिन वो समूह में एक साल तक रहना चाहिए तो उसको मिल जाएगा।
ओके। हम्म।
समूह में जो इंश्योरेंस किया हुआ है, प्रेग्नेंट है, not pregnant है, कोई चेक नहीं, प्रेग्नेंट है इंश्योरेंस करेगी, उसको डिलीवरी एक्सपेंसेस मिलेगी। तो that is the kind of insurance है आपका, स्कॉलरशिप्स I am giving.
अच्छा।
उसके अलावा गांव में जो बहुत ज़्यादा गरीब है, जो अपना काम कर नहीं पा रहा है, बूढ़ा हो गया है लेकिन बच्चे छोड़ के चले, उनको हम पेंशन पहुंचाते हैं, खाना खिलाते हैं। करीब बीस हज़ार लोगों को, बीस हज़ार फैमिलीज को हमने खाना, मतलब सोशल ए, ए, क्या कहते हैं, हाँ सेफ्टी नेट हम कर रहे हैं।
सेफ्टी नेट।
तो इससे ज़्यादा ये हो रहा है कि ये जो गरीब लोग जो लोन लेकर के जो कमीशन हमें दे रहे हैं, उस कमीशन उन्हीं के पास जा रहा है वापस। तो वो जानता है कि जो मैंने पैसे दे रहा है उसके वजह से ये आदमी भी खा रहा है जो इतना गरीब है।
हम्म।
उसके अलावा कम्युनिटी इंस्टीट्यूशंस हम बनाने के लिए बहुत ज़्यादा चैरिटी मतलब पैसा देते हैं। जैसे कि गांव में मिल्क सोसाइटी है, एक मिल्क सोसाइटी खुल गया तो 500 फैमिलीज़ को मिल्क डाल करके इनका इनकम बढ़ जाता है।
हम्म।
हमने 10,000 मिल्क सोसाइटीज़ को मदद किया है Karnataka में। द स्कूल्स को हमने मदद किया है, आंगनवाड़ीज को मदद किया है। Tank repair, tank restoration, tank का मतलब विलेज पॉन्ड होता है ना, केरे मतलब टैंक, विलेज का टैंक बहुत बड़ा तालाब हो, हाँ तालाब।
अच्छा। हाँ, पानी का तालाब, हाँ।
हमने ये तो हालांकि agriculture irrigation tanks are government body है, लेकिन पंचायत का जो कोई नहीं देखने वाला है, हमने उसका रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया।
हम्म।
हर साल 10 से 15 करोड़ रुपया खर्च करके करीब 200 टैंक हम रिपेयर करते हैं। कम्युनिटी पार्टिसिपेशन, कम्युनिटी वाले उसका जो सिल्ट जो है वो ले जाते हैं अपने खेती को, और मशीन जो है हम देते हैं।
हम्म।
तो 10-15, तो ये कम्युनिटी बॉन्डिंग हो रहा है। और हमने उसके साथ ड्रिंकिंग वाटर प्रोजेक्ट है, community drinking water project, community bonding हो रहा है। और उसके साथ हम कल्चरल प्रोग्राम और स्पिरिचुअल रिलीजियस प्रोग्राम भी करते हैं। लेकिन कि सामूहिक सत्यनारायण पूजा, एक गांव में एक सत्यनारायण पूजा करते हैं जिसमें रिच मैन भी आता है, पुअर मैन भी आता है, सब लोग मिल करके हम भी मदद करते हैं।
हम्म।
डी एडिक्शन कैंप कम्युनिटी में होता है, रिच भी होता है, पुअर भी होता है। तो गांव में एक बॉन्डिंग करना करते हैं, तो वो हमसे अलग होना नहीं चाहते, चाहे वो गरीब हो चाहे वो अमीर हो, वो SKDRDP और dharmasthala के साथ जुड़ना चाहता है। हाँ, ये सब के वजह से हमारा रिकवरी भी अच्छा है। और आपने अगर रिकवरी हो नहीं पा रहा, मतलब डिफ़ॉल्ट हो गया, मतलब फेल हो गया बिजनेस में, तब क्या होता है? ऐसा नहीं है कि हम उसको मारपीट करते हैं या ज़बरदस्ती करते हैं, कोशिश तो ज़रूर करते हैं, क्योंकि कोशिश यहाँ सिर्फ हमारा नहीं है, कम्युनिटी का है, क्योंकि समूह भी जाएगा ना। क्योंकि अगर समूह में किसी मेंबर का ओवरड्यू हो गया तो बैंक से पैसा नहीं मिलता। तो दो उपाय है उनके पास, एक उसके जा करके घर में बैठ कर घुस करके पैसा वापस लाओ, या खुद कंट्रीब्यूट करके उस ओवरड्यू लोन को मिटाओ।
हम्म।
तो ये भी होता है समूह में एक मतलब प्रेग्नेंट हो गई, डिलीवरी हो गया, 3 महीने तक को पैसा नहीं दे पा रहे, और मेंबर्स मिल करके पैसा भर देते हैं। हाँ हाँ, उसके साथ हमने ये भी ओपनिंग रखा है, रीपेमेंट हॉलीडे,
अच्छा, ये भी होता है। हम्म।
रीशेड्यूल कर देते हैं हम लोग लोन को। आ, आपको एक्सीडेंट हो गया 6 महीना 1 साल के लिए रीशेड्यूल। हालांकि कोविड में हमने रीशेड्यूल किया, हमने बहुत घाटा खाया, लेकिन रीशेड्यूल भी किया हमने।
हम्म। हम्म।
तो ये रीशेड्यूल कर देते हैं, ट्रेजिडी हो गया। उसके बाद उसके बाद भी कुछ लोग भाग जाते हैं, पैसा ले करके भाग गए, ऐसा भी होता है। तो उसको हमने बेयर करना होता है। तो बैंक के साथ हमने अग्रीमेंट कर रखी है क्योंकि हंड्रेड परसेंट हाँ तो आज की तारीख में point two five percent is my provisioned money.
कुछ परसेंट तो होगा।
मतलब करीब 200 करोड़ रुपया मैंने ला मेरा लॉस हुआ है इतने सालों में। एक लाख बीस हजार करोड़ में मैं 200 करोड़ रुपया मैंने वेव ऑफ कर दिया है।
जो कि कुछ भी नहीं है।
न वहाँ हो आए वापस आएगा नहीं, because of many reasons.
But ये इतना मतलब एक लाख बीस हजार करोड़ में दो सौ करोड़ तो कुछ भी नहीं है।
No, no, the 99.8% on time recovery.
Hmm.
That's my recovery. 99.8. As I am talking to you here today, 50 to 60 crore is being collected in various parts of Karnataka. तो ये जो रिश्ता जो हमने बनाया, तो दिक्कत है, प्रॉब्लम है, लेकिन वो पहले सोचेगा समूह का पैसा मैं कैसे भरूंगा या कैसे भरूंगी ताकि मैं रिश्ता रखूंगी, तो वो हो रहा है। और हमने मतलब इंस्टॉलमेंट अगर मान लीजिए घर बना रहे हैं तो 10 साल का हम इंस्टॉलमेंट दे देते हैं, लेकिन हफ्ते पर हफ्ता, तो 10 साल में 500 इंस्टॉलमेंट्स में आप दे सकते हो ऐसा। तो इजी इंस्टॉलमेंट्स आप 5 लाख का नहीं सोचेंगे, आप सिर्फ 2000 के सोचेंगे। 10 लाख में हफ्ते में मुझे 2000 भरना है। तो ये it has resulted in lot of micro enterprise. तो people are walking out of livelihood into micro enterprise, ये हो रहा है। हर साल में इन Karnataka दो से तीन lakh families they are walking out of livelihood to micro enterprise. समूह में ये बात आना ये बहुत बड़ा बात है। इसलिए small industries development bank of India ने हमसे एक रिलेशनशिप स्टार्ट किया है।
हम्म।
एस सिडबी ने हमको 5 लाख एक आदमी को लोन देने के लिए तैयार है, दे रहे हैं, तो उसको माइक्रो एंटरप्राइज के लिए अडॉप्ट करना है। हमने सर एक साल में पचास हजार लोगों को माइक्रो एंटरप्राइज के सिडबी का प्रयास लोन दिलवाया इसी जरिए, मतलब इसी रूट। हम भी, भी सिडबी का बीसी है, लेकिन कस्टमर जो पहले समूह के थे वो आज सिडबी से डायरेक्टली 5 लाख रुपया लेकर के अपना माइक्रो एंटरप्राइज।
हम्म।
गांव में माल खुल रहे हैं सर, छोटा माल, छोटा छोटा माल, या lathe machines, repair shops, barber shops, hitech barber shops, education centres खुल रहे हैं ये इसके ज़रिए। तो मैं क्या कह रहा हूँ कि ये समूह का मॉडल जो है ये मोर परमानेंट मॉडल है, मोर कम्युनिटी ओरिएंटेड मॉडल है।
हम्म।
जो microfinance institution है वो it is it is just a business model.
But This is यहाँ पे पर्सनल टच है, कम्युनिटी पर्सनल टच है, जिसकी वजह से ही ये मॉडल सक्सेस, जिसकी वजह से ये मॉडल सक्सेसफुल भी है।
प्रॉफिट बहुत ज़्यादा। microfinance में भी पर्सनल टच है, वो बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल है।
हम्म। सर, लास्ट में मैं ये पूछना चाहूँगा कि ये एक बहुत ही सक्सेसफुल मॉडल जो हमने बात किया dharmasthala का है, तो क्या जैसे और जगह राम जन्मभूमि ट्रस्ट अभी बना है नया, तो उनके थ्रू या और जगह बहुत बड़े-बड़े टेम्पल्स हैं, उत्तर प्रदेश में ही देख लीजिए कि कितनी ज़रूरत है सोशल वेलफेयर की, और सरकारों पे बहुत प्रेशर पड़ रहा है क्योंकि ये सेफ्टी नेट्स नहीं है, काम नहीं करते हैं, सरकार की स्कीम नहीं पहुंच पाती है, तो लोग एक्सपेक्ट करते हैं फिर खटाखट कि डायरेक्ट कैश ट्रांसफ़र्स, और उससे सरकार के फाइनेंसेस पे बहुत, मतलब आप कह सकते हो कि तबाह हो रहे हैं वो, हर मतलब स्टेट का फेलियर होने के चांसेस है फाइनेंशियली। पंजाब में देख लीजिए, Karnataka में कितना नीचे चले गए देख लीजिए, हर जगह यही हो रहा है। और एक दूसरे को देख के, पॉलिटिकल बेनिफिट्स को देख के सब लोग वही कर रहे हैं कि कैश ट्रांसफर्स कर दो, आ, तो डेवलपमेंट के लिए फंड नहीं बचता फिर। तो ये जो मॉडल है ये बहुत सारी प्रॉब्लम्स को सोल्व कर सकता है, पर्सनल टच है, कम्युनिटी का टच है। तो आप क्या सजेस्ट करेंगे श्री राम जन्मभूमि तीर्थ ट्रस्ट और जो टेम्पल ट्रस्ट है उनको क्या सजेस्ट करेंगे आप किस इस मॉडल के उससे?
एक तो ये कि डेवलपमेंट के लिए sustainable इंस्टीट्यूशंस बनना चाहिए, sustainable. और मार्केट में जो मार्केट एक्सपेंसेस है उसको छोड़ करके आप सब्सिडी देने देंगे तो कुछ देर तक वो चलेगा, लेकिन बहुत ज़्यादा हमारा हमारा हिस्ट्री देखेंगे, हमारे इंडिपेंडेंट इंडिया की हिस्ट्री देखेंगे तो कोई भी सब्सिडाइज्ड प्रोग्राम नहीं टिका।
हम्म।
1980 से लेकर IRDP से लेकर आज तक सब्सिडी प्रोग्राम नहीं टिका। पॉवर्टी एलिविएशन के लिए स्पिरिचुअल जो रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन है काम किया हुआ है, और उसका एक लेटेस्ट मॉडल SKDRDP और dharmasthala, poverty alleviation, social transformation, women empowerment, agricultural empowerment के लिए जो अगर काम किया है एक स्पिरिचुअल इंस्टीट्यूट, वो हमारा है। तो स्पिरिचुअल इंस्टीट्यूशन को स्ट्रेंथ ज़्यादा है क्योंकि लोग सुनते हैं, वो बियॉन्ड पॉलिटिकल बैरियर हो जाता है। जैसे कि dharmasthala है, dharmasthala कंप्लीटली ये पॉलिटिकल है। सिद्धरामैया जी भी आते हैं और बीजेपी वाले भी आते हैं, मोदी जी भी उनसे बात करते हैं, सब लोग, मतलब it is ये पॉलिटिकल। तो ये जब ये पॉलिटिकल हो जाता है तो इम्प्लीमेंटेशन की चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। अब आपने एक बात, एक नाम उठाई, श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट।
अब किसको इतराज होगा अगर राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट ने पावर्टी एलिविएशन के काम शुरू किया? राम जप बहुत जरूरी है, लेकिन उसके साथ पैसों का भी जरूरत है।
हम्म।
थोड़ा इकोनॉमिकली अगर आप सोचना शुरू करेंगे, इकोनॉमिकल ट्रांसफॉर्मेशन के लिए जो एनवायरनमेंट में है, बैंक है, इंश्योरेंस कंपनी है, गवर्नमेंट ही है। अब कितना पैसा खर्च करता होगा उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट, उसमें मैं आपको कहता हूं सिर्फ 10 करोड़ रुपया राम जन्मभूमि के ट्रस्ट को दे, और मैं उत्तर प्रदेश के पचहत्तर हजार पचहत्तर डिस्ट्रिक्ट में काम करूंगा, इस ट्रस्ट के जरिए ट्रांसफॉर्मेशन में करूंगा। उत्तर प्रदेश में 1 लाख करोड़ की ज़रूरत है गरीब लोगों की, अगर उनका इनकम लेवल बढ़ना है तो मेरे एस्टिमेट्स में 1 लाख करोड़ की ज़रूरत है। अब जबकि आप सुनेंगे, एक, एक उत्तर प्रदेश के स्टैटिस्टिक्स देखोगे, करीब 40,000 करोड़ रुपया एमएफआई से दिया हुआ है।
हम्म।
कितना इंटरेस्ट? 25-30%। उसमें आप क्या माइक्रो एंटरप्राइज करोगे? लाइवलीहुड तो हो जाएगा, एक इमीडिएट जरूरत तो मिल जाएगा, लेकिन sustainable प्रोग्राम आप कैसे करोगे? उसके लिए बैंक का पैसा चाहिए। 40,000 करोड़ रुपया microfinance institution है और सिर्फ 5,000 करोड़ रुपया ये, ये समूह का पैसा है। जो कम इंटरेस्ट वाला पैसा, जो गवर्नमेंट का सब्सिडाइज्ड पैसा है, वो सिर्फ 5,000 करोड़ रुपया, और जो ज़्यादा इंटरेस्ट वाला पैसा 40,000 करोड़ रुपया उत्तर प्रदेश में। मैं कहता हूँ उधर समूह बनाओ, समूह में जो क्या कहते हैं एक इंडिपेंडेंट एजेंसी को समूह दे करके sustainable बनाओ, गवर्नमेंट की कोई पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, वो एनआरएलएम की ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
हम 12-13% में उत्तर प्रदेश में पैसा पहुंचाएंगे लोगों को, बैंक का पैसा। अगर यदि इस जैसे ट्रस्ट जो जिसका नाम आपने लिया, उस जैसे ट्रस्ट आगे आके खड़े होकर के बोलेंगे हम लोगों के साथ काम करेंगे, तो बैंक वाले भी उनके पास आएंगे और बैंक का पैसा जो कम इंटरेस्ट वाला है वो डेवलपमेंट के लिए इस्तेमाल होगा उत्तर प्रदेश में।
और उत्तर प्रदेश में ये देखिए ना कि हर टेम्पल जो है वो एक रीजन को कवर कर सकता है आराम से। अगर आप ram mandir को लेते हैं तो वो पूरे अवध को कैटर कर सकता है।
नहीं सर, मैं कहता हूँ ram mandir सारा उत्तर प्रदेश को कर सक-, कर, कर सकता है, क्योंकि राम का नाम तो सब जगह है।
आप
नहीं ना,
बिल्कुल, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि स्कोप देखिए आप कितना बड़ा है।
ये इसलिए
और आप काशी विश्वनाथ है आपके पास, अ,
हाँ, हाँ, उज्जैन का रा-, महाकालेश्वर मंदिर है, हर जगह है।
उज्जैन है, मतलब इतने हर जगह है। और उत्तर प्रदेश में ही तीन ब, इतने बड़े मंदिर।
नहीं मतलब अगर मतलब ये माइंडसेट चेंज करने की बात आती है तो किसी को एक स्टेप आगे लेना पड़ता है। मैं कहता हूँ कि क्योंकि they are under different administration, मैं समझता हूँ I don't know Varanasi में एडमिनिस्ट्रेशन कैसा है, लेकिन मैं इतना तो मैं जानता हूँ कि रा-, राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट जो है, जो अयोध्या में है, वो ram mandir बनाने के लिए हुआ था। अब उनका काम हो गया है, मैं समझता हूँ करीबन हो गया है। अब राम राज्य कब आएगा?
ram mandir तो हो गया, राम राज्य अगर, अगर वो आगे वो देखेंगे, मैं राम राज्य करने के लिए कोशिश करूंगा, तब ये इकोनॉमिक डेवलपमेंट जरूर हो जाएगा। और मैं कहता हूँ बहुत सारा इंस्टीट्यूशंस की ज़रूरत नहीं है, एक या दो इंस्टीट्यूशन काफ़ी है, क्योंकि एक सिस्टम हम जब लाएंगे तो कॉन्फिडेंस जब बढ़ेगा तो अट्रैक्शन अपने आप, मैग्नेट की जैसे अट्रैक्शन अपने आप आ जाएगा। तो एक ट्रस्ट इतना काम कर सकता है, मेरे ख्याल से हो सकता है।
और प्राचीन में वही तो एक आइडिया था कि टेम्पल्स जो थे वो बैंक का काम करते थे, और जिस तरीके से आपने, अ, आपके जो SKDRP ने जो जिस तरीके से बैंक की तरह काम किया है और इतने सारे लोगों, लाखों लोगों की मदद की है, उनका social state, social safety net बनाया, उनका फाइनेंशियली आपने मदद की, तो एक तरीके से how to make temples great again उसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल, अ, ये मॉडल है और जिसको सभी स्टेट्स को फॉलो करना चाहिए।
DRDP, हाँ,
सर, आप, अ, इतनी दूर से आए, अ, स्पेशल इस एपिसोड के लिए, और बहुत समय से हम, अ, चाह रहे थे, ये कोशिश कर, कर रहे थे कि ये एपिसोड हो, एक मॉडल जो आप इतना अच्छा क्रिएट किया है उसको दुनिया के साथ हम शेयर करें, पूरे भारत में लोग जाने उसको। तो आपने इतने अच्छे से एक्सप्लेन किया सारा, बहुत बहुत धन्यवाद sir.
Thank you, thank you very much.